हेलो एब्रिवन कैसे आप सब मेरा नाम है महिस आप देख रहे हैं इस सीजन के लिए फैन और फ्रेंचाजी दोनों बहुत उसाइद हैं ऐसे में दिल्ली कैप्टल ने इस सीजन के लिए नई जर्सी लांच की है फैन्स के मौजूदगी में एक कारिक्रम में टीम के लिए नई जर्सी का लुक जारी किया गया IPL 14 का शुरुवाथ 9 अपरेल से होनी हैं तो दिल्ली कैटल ने नई जर्सी लौंच किया है दिल्ली कैटल के CEO विनोत बिष्ट ने दिल्ली कैप्ल के जर्सी के लोगों जारी किया मौके पर एक खास वीडियो भी सेयर किया गया इस कारी क्रम के दोरान दिल्ली कैप्टल के कप्तान स्रे सयर सेखर धवन वीडियो कॉन्फरेंस के जड़िये जुरे दिल्ली कैप्टल मौके पर एक वीडियो जारी किया इस बार भी जर्सी में नीला और लाल रंग नजर आएगा आपको बता दे कि धवन और स्रेसयर पूने में है और वह इंगलाइन के खिलाब ODI स्रीज का हिस्सा है और खेल रहे हैं दिल्ली कैपिटल पहले दिल्ली डेविड डिवेर से दिल्ली कैपिटल बना लेकिन वह अभी तक अपना एक बार भी IPL का खिताब नहीं जीत सका है पिछले साल UAE में खेले गए सांदार परदर्शन किया था दिल्ली कैपिटल ने बहतरीन परदर्शन किया था दिल्ली के टीम को फाइनल में मुंबई से हार का सामना करना परा था इस बार दिल्ली की पूरी कोशिस होगी की अपना पहला खिताब जीतने के लिए IPL में और दिल्ली के साथ आस्ट्रिलिया के दिगज बलेवाज स्टीव इसमी चुरे हैं उमीद है कि इस बार दिल्ली ट्रॉफी जितने में काम्याब होंगे क्योंकि दिल्ली में कई युवा पलेवाज भी हैं चाहे वह दिल्ली के कप्तान सरे सायर हो युवा पलेवाज विकेट की परिसर पंथ हो चाहे वह पृत्विस्रा हो या दिगज बलेवाज इस्टीव इसमीद हो बहुत सारे नामी ग्रामी खिलारी है दिल्ली कैप्टल के साथ चुरे हुए तो दिल्ली इस बार काफी जैदा मजबूत टीम रजर आ रही है पिछले बार दिल्ली फाइनल तक गई थी लेकिन फाइनल में वह जीत नहीं पाई हार का सामना करना परा बहुत ही ब दिहास बनाए हाला कि दिल्ली में युवाव चेहरा है तो दिल्ली जीत भी सकता है आईपियल हाला कि हर टीम इस वार आईपियल में दमदार और जोरदार परदर्शन करना चाहेगा क्योंकि आईपियल 14 का सिचन बहुती बहतरीन और लाजवाव होने वाले हैं क्योंकि सभी टीम जोरदार परदर्शन करेगे सभी टीम में युवाव चेहरा कई लोकल्स प्लेयर सामील हैं तो दोस्तों अगर आप यह वीडियो फेस्बूक के माध्यम से देखना चाहते हैं तो हमें फेस्बूक के फॉलो करें और इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें कोमेंट करे हुआ है